क्या आप लोग भी इग्नू यूनिवर्सिटी या एमडीयू या फिर किसी भी ऐसी यूनिवर्सिटी में हैं जिसमें आप लोगों को असाइनमेंट बनाना मैंडेटरी होता है? तो वो तो बात ठीक है, बट आप लोगों के पास इतना टाइम नहीं होता कि आप अपने असाइनमेंट्स को प्रिपेयर कर सको, लेकिन मैंडेटरी है तो जमा तो करने ही है अपनी यूनिवर्सिटी में। सो, अगर आप लोग चाहते हैं कि आप अपने असाइनमेंट बिल्कुल अफोर्डेबल प्राइस पे बनवाना चाहते हैं जिसमें आपको 95 प्लस मार्क्स मिलेंगे और आपकी हैंडराइटिंग बिल्कुल क्लियर रहेगी विदाउट एनी कटिंग, इसमें आपकी परसेंटेज भी बढ़ जाएगी। सो, अगर आप हैंड रिटन असाइनमेंट बनवाना चाहते हैं वो भी अफोर्डेबल प्राइस पे, सो दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे आप जो है डीएम कर सकते हैं एंड आपको मेल आईडी भी गिवन है। Thank you.
Hello everyone, welcome to our channel Nanak education point. Myself Heena takkar और आज हम बात करने वाले हैं जो भी स्टूडेंट का एडमिशन जुलाई में हुआ है, जुलाई 2024 में हुआ है, और उनके लिए ये वीडियो बनाया जा रहा है बेसिकली, और पुराने बच्चों को भी इसमें अपडेट्स मिल जाएंगे और डेफिनेटली और बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन ना हो कि हमारे लिए कौन सी वाली वीडियोस हैं या हमें कौन सी वीडियोस देखनी चाहिए या कौन सा सिलेबस हमें फॉलो करना चाहिए। सो हर एक डाउट आपका क्लियर होगा, वीडियो के एंड तक आप ज़रूर बने रहें। सो सबसे पहले तो ये बिल्कुल लेटेस्ट वाला प्रोस्पेक्टस है जो कि अपडेट कर दिया गया और इसको मैंने टेलीग्राम पे डाल दिया। आप इसको पूरा का पूरा गो थ्रू कर सकते हो, चाहे आप पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, ग्रेजुएशन, पीजी, डिप्लोमा कुछ भी कर रहे हो, सर्टिफिकेट, एडवांस सर्टिफिकेट का कोर्स कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हो। सो ये अपडेट कर दिया गया है जो कि बिल्कुल लेटेस्ट वाला है, पुराना वाला आपको फॉलो अप नहीं करना है। इसके अंदर हर एक चीज़ की इन्फॉर्मेशन है, डिटेल में आप इसको पढ़ सकते हो। 423 पेजेस हैं इसके अंदर और आपको जो है अपने कोर्स पे ही मेन फोकस करना है कि आपका मेन कोर्स कौन सा है, ठीक है। लाइक अगर आप bcomf कर रहे हैं तो आपको bcomf का सर्च करना है, ठीक है। बीए कर रहे हो तो bcomf, बीए के अकॉर्डिंग आप सर्च कर सकते हैं। तो इस तरीके की इन्फॉर्मेशन रहने वाली है इसके अंदर, ठीक है। और यहाँ पे ना आपको जो भी सर्च करना है ऊपर पेज का भी ऑप्शन आ जाएगा, आप जैसे ही पेज डालेंगे जो भी पेज पे आपको जाना है आप वहां से भी सर्च करके जा सकते हैं, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल मैं आपको मेन मेन बता देती हूँ कि क्या क्या इसके अंदर इंफॉर्मेशन गिवन है, और मैंने प्रोस्पेक्टस के ऊपर ऑलरेडी वीडियोस बना रखी हैं तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो। और मेरे को जो मेन बात बतानी थी वो ये थी कि जो नए वाले बच्चे हैं जिनका एडमिशन अभी जुलाई 2024 के अंदर हुआ है ना, तो उनको कैसे पता चलेगा कि ये उन लोगों के लिए वीडियोस आ रही हैं। सो आपको याद रखना है fyup करके लिखा रहेगा, जिसका फुल फॉर्म होता है 4 ईयर अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम। मतलब अगर कहीं भी 3 इयर्स लिखा है इग्नू के अंदर तो समझ लेना ये पुराने वाले बच्चों का है। जहाँ पे आपको शॉर्टकट में ब्रैकेट में fyup लिखा हुआ है, मतलब 4 ईयर अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम लिखा है, that means वो आप लोगों के लिए वीडियो बनाया जा रहा है, ठीक है। या फिर वो आप लोगों के लिए जो न्यू वाले बच्चे हैं उनके लिए जो है इन्फॉर्मेशन दी गई है, ठीक है। तो अब हमारे चैनल पे जो भी वीडियोस वगैरह आएंगी तो वो fyup करके अगर उसका थंबनेल है या उनकी प्लेलिस्ट अलग बनाई जाएगी, और सब्जेक्ट वगैरह मोस्टली पुराने बच्चों की तरह सेम है, बस कुछ नए सब्जेक्ट्स हैं जो कि ऐड ऑन हुए हैं, उनके ऊपर भी जल्दी वीडियो देखने को मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन जो आपके सब्जेक्ट ऑलरेडी कोर्स सब्जेक्ट है वो हमने ऑलरेडी अपलोड कर रखे हैं, नोट्स वगैरह चाहिए तो वो भी आपको मिल जाएंगे। सो यहाँ पे मैं आप देख सकते हो, यहाँ लिखी हुई एक summary लिस्ट है आपकी प्रोग्राम की, जिसके अंदर फी, ड्यूरेशन, मीडियम है, जिसमें आप पढ़ भी सकते हो। जैसे कि आपका जो पुराने वाले बच्चे हैं, जहाँ पे मैंने अभी बताना थ्री इयर्स लिखा है, that means जो है वो पुराने वाले बच्चों का है, ठीक है। जैसे बैचलर ऑफ आर्ट्स पहले तीन साल की हुआ करती थी, ठीक है, bachelor of science, bachelor of commerce, सब ये तीन साल की थी। यहाँ पे ड्यूरेशन से समझ जाओ कि तीन साल के लिए मीडियम आपका इंग्लिश hindi दोनों रहता है और अभी भी रहेगा। और आपको मैक्सिमम सिक्स ईयर्स मिलते थे ग्रेजुएशन को कंप्लीट करने के लिए, और आपकी fees structure forty five hundred per year था, और आपका सेशन जो था वो जुलाई और जनवरी रहता है, ठीक है। लेकिन अभी जो न्यू वाले बच्चे हैं वो कहाँ से सर्चिंग स्टार्ट करेंगे, मतलब उनका कौन सा है वो ये रहा, मैं दिखा देती हूँ, ये लिखा है fyup. अभी बताना four year, fyup means four year under graduate programme, ठीक है। तो जो भी Economics ऑनर्स कर रहे हैं, हिस्ट्री ऑनर्स कर रहे हैं, कॉमर्स कर रहे हैं, ठीक है, तो उनको समझ जाना है कि उनके लिए ये कोड है। आपको बस मेन कोड याद रखना है अपने कोर्स का। जैसे पुराने वाले बच्चों का जो कोड था, मेन कोर्स जो था उसका कोड था bcom जी, लेकिन जो अभी वाले कॉमर्स वाले बच्चे हैं उनका कोड मैं बता देती हूँ, और उनको हमेशा इस चीज़ को याद रखना है और इसी के अकॉर्डिंग वो वीडियो को समझ जाएंगे। जैसे हमारा ये दे रखा है bachelor of commerce fyup लिखा रहेगा, ठीक है। और देखो यहाँ पे थोड़ा ज्यादा जूम हो गया, bcomf लिखा रहेगा, पहले bcom जी लिखा होता था, अभी भी bcom जी लिखा है, that means वो पुराने बच्चों के लिए वीडियो आ रही है, और जो bcomf लिखा है यानी कि वो न्यू वाले बच्चों के लिए आ रही है, ठीक है। और आपका वही है इंग्लिश hindi मीडियम दोनों रहेगा, और थ्री और फोर इयर्स वही है। आप लोगों की मैं डिटेल में भी वीडियो बना दूंगी अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो। और कोई मैंडेटरी नहीं है कि चार साल की करनी है, तीन साल की करनी है। अगर आप एक दो साल की करेंगे तो डिप्लोमा वगैरह मिल जाएगा, लेकिन अगर आप प्रॉपर चार साल की करेंगे तो आपको प्रॉपर डिग्री मिलेगी। उसकी भी काफ़ी सारा एडवांटेजेस हैं, जो कि जैसे कि आपको मास्टर एक साल की हो जाएगी, इस तरीके से कुछ बेनिफिट्स मिलेंगे। और मैक्सिमम ड्यूरेशन आठ साल में आपको मैक्सिमम लिमिट है कि इसमें आपको ग्रेजुएशन कंप्लीट करनी है, ठीक है। फोर्टी फाइव हंड्रेड पर ईयर इसका जो है वो फीस स्ट्रक्चर रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से थी सारी इन्फॉर्मेशन। आप अपने कोर्स के अकॉर्डिंग साइंस कार्ड्स जो भी है वो भी आप सर्च आउट कर सकते हैं, ठीक है। अपनी बात कर लेते हैं, जो हमारा चैनल है वो कॉमर्स के ऊपर है और कॉमर्स पे थोड़ा ध्यान ज़्यादा देते हैं हम लोग, बाकियों पे भी देंगे डेफिनेटली। तो अब कोड याद रखना है आपको, मैं बता रही हूँ, इसको थोड़ा ध्यान से सुनना है। Bachelor of commerce major fyup honours, जो ऑनर्स वाले हैं उनका कोड जो है bcomf है, याद रखना bcomf, ठीक है।
तो आपकी यहाँ पे तो बस ये दिया गया है कि आपकी ट्वेल्थ मांगी गई थी, इंग्लिश hindi आपका है और तीन से चार साल आप कर सकते हो और इसकी जो फीस है वो फोर्टी फाइव हंड्रेड पर ईयर है और ये सेशन दे रखा है, ठीक है। तो इस तरीके से जो भी आप इसको पढ़ना चाहते हो, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो, आप ले सकते हो, कोई डिफिकल्टी नहीं आएगी डेफिनेटली। बाकी जो जो आपके जैसे बैचलर ऑफ लाइब्रेरी है, इंफॉर्मेशन एक्चुअली क्या है, इग्नू के पास काफ़ी सारे कोर्सेज हैं तो इसीलिए लिस्ट थोड़ी ज़्यादा होती है। इसीलिए मैंने आपको समझाया भी था अभी बीच में कि आप अगर सारा कुछ पढ़ने बैठ जाओगे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। आपको बस ये ध्यान रखना है आपके सब्जेक्ट क्या हैं और उस तरीके से आपको वीडियोस को सर्च करना होता है अपनी कोड के हिसाब से, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने जो अपने bcomf के कि कौन-कौन से सब्जेक्ट में चॉइस मिली है, ठीक है। मैं जल्दी से जल्दी इस पे भी वीडियो बनाऊंगी जल्द से जल्द कि आने वाले सब्जेक्ट में आपको कौन से चूज़ करने चाहिए। ये नहीं कि बस ये अच्छा लग रहा है या वो अच्छा लग रहा है या नाम से बहुत अच्छा लग रहा है या मेरी फ्रेंड ने ले लिया तो चलो मैं भी ले लेती हूँ, ऐसा नहीं होना चाहिए। क्योंकि आ, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो आगे टीचर बनना चाहते हैं और उनके कुछ सब्जेक्ट आगे देखे जाते हैं, तो उस चीज़ में भी उनको थोड़ा ध्यान रखना होता है कि कई बार क्या होता है कि गवर्नमेंट जॉब में आप तैयारी कर रहे होते हो, आगे आपका मूड बन जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना होता है कि सब्जेक्ट कौन से वाले चूज़ कर रखे हैं, उसके अकॉर्डिंग आप फॉर्म फिल कर सकते हो या फिर टीचर बन सकते हो या और किसी चीज़ में भी आपको बेनिफिट मिलता है। जैसे कि अदर सब्जेक्ट्स आएंगे तब मैं आपको बताऊंगी उसके अकॉर्डिंग, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग कि आपको कौन सा वाला चूज़ करना चाहिए। अब बात ये आती है कि यहाँ पे मैं नीचे जा रही हूँ स्क्रॉल करके, ठीक है। मैं सिर्फ अभी कॉमर्स का समझा रही हूँ, ऐसे बहुत सारा है, ऐसे वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। बाकी बीए और साइंस वाले जो हैं वो अपना देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे लिस्ट आती है कि four year under graduate programme जो है ना, मतलब यहाँ पे कोड दे रखे हैं, ठीक है। और मैंने अभी आपको कॉमर्स वालों का बता ही दिया कौन सा है, बैचलर ऑफ कॉमर्स वाले जो हैं जिनका कोड bcomf है, याद रखना bcomf, ठीक है। ये क्लियर कर दिया मैंने। अब चलते हैं अपने मेन सब्जेक्ट की तरफ कि अभी वाले जो बच्चे हैं उनको क्या यही वाले सब्जेक्ट मिले हैं, ठीक है। आप कमेंट ज़रूर करना कि आपने कौन सा वाला चूज़ किया, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग जितने ज़्यादा कमेंट्स आएंगे हम उसी पे वीडियो सबसे पहले बनाएंगे, ठीक है। तो अभी हम स्क्रॉल कर रहे हैं, नीचे चल रहे हैं, ठीक है। ये काफ़ी बड़ा पी, यस, तो आ गया हमारा मेन पेज, ठीक है, जो कि हमारा स्टार्ट होता है यहाँ से। मैं दिखा देती हूँ, ये रहा, ठीक है। बैचलर ऑफ कॉमर्स जो है, bcomf जो है, इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मैं देना चाहूँगी। ऑब्जेक्टिव वगैरह आप खुद इसको रीड आउट कर सकते हो, ठीक है। इसके फ़ायदे नुकसान सब पढ़ सकते हो। और ये इंस्ट्रक्शन hindi और hindi और इंग्लिश दोनों ही रहेंगे, यानी कि आप अपना एग्ज़ाम जो है वो इंग्लिश या hindi दोनों में से आपकी मर्जी आप दे सकते हो। बट मेरे ओपिनियन से अगर आप मानो तो आप इंग्लिश में ही लीजिए, क्योंकि आजकल आपको पता ही है कि इंग्लिश कितना ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है हमारी डेली लाइफ में, तो आप इंग्लिश को ही लें। और अगर किसी को लगता है कि वो इंग्लिश में कंफर्टेबल नहीं है तो वो अभी से कोशिश करना स्टार्ट कर दे, धीरे धीरे जो है उनका स्ट्रांग हो जाएगा।
और बाकी आपकी मर्जी है, अगर आप hindi में लेना चाहते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप ले भी सकते हो। तो अब बात करते हैं अपने सॉरी सब्जेक्ट्स के ऊपर बात करते हैं कि जो सब्जेक्ट्स हैं वो कौन-कौन से रहने वाले हैं सेमेस्टर वाइज या ईयरली वाइज, ठीक है। तो पहली बात तो ये कि फर्स्ट ईयर की मैं पहले बात कर लेती हूँ, जिसको हम फर्स्ट सेमेस्टर का नाम देते हैं, जिसके अंदर आपका सबसे पहला सब्जेक्ट आता है, जो न्यू वाले बच्चे हैं, फिर से बोल रही हूँ, bcomf, ठीक है, B C O C one thirty two business organisation and management. अब मैं ये भी बताती जाऊंगी कि आपको वीडियो देखनी कैसे है, तैयारी कैसे करनी है, क्योंकि टाइम बहुत ही कम है हमारे पास, और कौन-कौन सी वीडियोस आएंगी वो भी मैं बताऊंगी। So B C O C one thirty two business organisation and management की वीडियोस जो है ऑलरेडी अपलोडेड है और इसकी पूरी वीडियोस मतलब पूरी बुक करवा रखी है मैंने, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका आता है, और ना आप ये चीज़ ऊपर देखें, जब आपका कोर कोर्स लिखा होगा दैट मीन्स आपके पास कोई चॉइस नहीं है, आपको वो सब्जेक्ट लेना ही पड़ेगा, क्योंकि जो हमारे कोर सब्जेक्ट होते हैं, ये वाली जो इन्फॉर्मेशन है वो दिल्ली यूनिवर्सिटी ऑलरेडी बहुत पहले से प्रोवाइड कर रही है और उन्होंने ये चीज़ को फॉलो अप भी किया। माइनर सब्जेक्ट में आता है ओवरव्यू ऑफ रिटेलिंग, ठीक है, पहले ये सब्जेक्ट नहीं हुआ करता था फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर, अभी एड ऑन हुआ है, ठीक है। रिटेलिंग वाले सब्जेक्ट्स हो गए, ये वाला हो गया। उसके बाद आपकी एबिलिटी इन्हांसमेंट लैंग्वेज है, यानी जो आपकी एबिलिटी को इन्हांस करता है, ठीक है, जो कि आपका इन्वायरमेंटल स्टडीज है। ये तो बच्चों को पहले से भी ये सब्जेक्ट आता था जो पुराने वाले बच्चे हैं। और एक नया आया है आपका, अ, जो कि स्किल, आपकी स्किल को बढ़ाने में, इन्हांस करने में कुछ, अ, ऐड ऑन किया गया है। एक्चुअली क्या है, ये सब क्यों पढ़ाया जा रहा है, ये एक्स्ट्रा क्यों ऐड किया है, क्यों बोझ बच्चों को लग रहा है। देखो ऐसा है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ने अपने करिकुलम में यही समझाने की कोशिश करी थी कि अब जो है हम पढ़ाई के साथ-साथ बच्चे की एबिलिटी को, स्किल को, अ, उसके अंदर कुछ वैल्यू, अ, ऐड करें ताकि बच्चा जो है और क्रिएटिव हो, अ, नई-नई चीज़ें सीखे पढ़ाई के, इसीलिए सब्जेक्ट एक्स्ट्रा ऐड ऑन किए गए हैं, ठीक है। तो स्किल एनहांसमेंट में आपको MICROECONOMICS या अदर कोई कोर्स आप ले सकते हैं, जो भी आपको जब आपने फॉर्म फिल किया होगा तो आपके पास ऑप्शंस आए होंगे, तो आपने, अ, जो है वो सिलेक्ट किया होगा, ठीक है। तो मोस्ट प्रोबेबली, अ, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन और ईवीएस की वीडियोस ऑलरेडी बनी हुई हैं। MICROECONOMICS और रिटेलिंग के जो नोट्स हैं और वीडियोस हैं वो जल्दी आना स्टार्टअप हो जाएंगी, ठीक है। उसके बाद आते हैं सेकंड सेमेस्टर पे, जो कि फाइनेंशियल अकाउंटिंग है। ये पूरी की पूरी किताब, वन शॉट प्लेलिस्ट सब कुछ अपलोडेड, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप चेकआउट कर सकते हैं। पर्सनल सेलिंग एंड सेलमैनशिप, ये आपका जो है वो एक्स्ट्रा अभी फर्स्ट सेमेस्टर में, सॉरी सेकंड में ऐड किया गया है, जिसकी वीडियोस जल्द देखने को आपको मिलेंगी, ठीक है।
कंप्यूटर एप्लीकेशन भी ऑलरेडी बना रखा है, लेकिन डिटेल में नहीं बनाया था और थोड़ा सा जल्दी में बनाया था, तो आप वो भी जाके चेकआउट कर सकते हो। वैल्यू एडिशन में ये एक और दे रखा है, वैल्यू एडिशन सॉरी, ये सब्जेक्ट है, ये आपका है। और थर्ड सॉरी सेकंड ईयर जो है आपका थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर होता है, जिसके अंदर बिजनेस मैनेजमेंट एंड स्टैटिस्टिक है। स्टैटिस्टिक ऑलरेडी बना हुआ है, जाके चेकआउट कर सकते हो। उसके बाद आपका आता है लॉजिस्टिक मैनेजमेंट, इसके ऊपर भी जल्द वीडियो देखने को मिलेगी। कम्युनिकेशन है, ये इसकी ऑलरेडी प्लेलिस्ट बनी हुई है, ये आप चेकआउट कर सकते हैं। And fourth semester income tax already काफ़ी सारे लेसन्स करा दिए हैं, एक दो चैप्टर रह गए, इसके बाद वन शॉट आ जाएगा। एंटरप्रेन्योरशिप जो है आप लोगों का वो भी जल्द देखने को मिलेगा, लेकिन वैसे ऑलरेडी मैं करा चुकी हूँ, ये ई कॉमर्स भी करा चुकी हूँ मैं, इसका प्लेलिस्ट आप जाके चेकआउट करो। पूरी पूरी बुक मैंने करा रखी है, बुक में कोई चेंज नहीं आया, ठीक है, तो आप वो वीडियोस देख सकते हो। बस हाँ, आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो नए वाले स्टूडेंट है, fyup वाले जो भी बच्चे हैं जो कि अभी आए हैं, उनको बस करना क्या होगा, एक आपके एग्जाम से पहले पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की अलग से एक वीडियो आएगी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का डिस्कशन होगा, आपको बस वो देख लेना है। वो आपकी वीडियोस अलग होंगी, उनकी प्लेलिस्ट अलग होंगी, बाकी सिलेबस जो है वो आप देख ही सकते हो, तैयारी स्टार्ट कर सकते हो, जो जो वीडियोस आएंगी आप देखते रहेंगे। थर्ड ईयर में आपके कौन से सेमेस्टर होते थे, फिफ्थ सिक्स सेमेस्टर है, जिसके अंदर आपको कॉर्पोरेट अकाउंटिंग पढ़नी है, कंपनी लॉ पढ़नी है, ये भी ऑलरेडी करवा दिया गया है। उसके बाद आपका कंज्यूमर के ऊपर एक प्रॉपर एक बुक बनाई गई है और आपके स्ट्रेस को कैसे मैनेज किया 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 जाता है वो उसके ऊपर एक बुक है, ठीक है। या अगर कोई सब्जेक्ट चूज करते हो तो वो आप कमेंट कर सकते हो, जिस, जिसके ज़्यादा कमेंट्स होंगे जिस सब्जेक्ट पे वो वीडियोस पहले आएंगी। कॉस्ट अकाउंटिंग ऑलरेडी करा दिया है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग जल्दी से जल्दी स्टार्ट हो जाएगा और इसको आने में भी टाइम लगेगा, मतलब आपके पास अभी टाइम है अच्छा खासा थर्ड ईयर तक, तब तक अपलोड हो जाएगा ये। एनजीओ मैनेजमेंट है, इसके ऊपर भी जल्दी आ जाएगा। डेटा एनालिसिस है, ये भी जल्द देखने को मिलेगा। उसके बाद आपका लास्ट फोर ईयर है जो कि इसी बार ऐड ऑन हुआ है, क्योंकि लास्ट थर्ड ईयर तक ये खत्म हो जाता था पिछले बच्चों का, लेकिन अभी जो है आपके आठ सेमेस्टर हो चुके हैं, पहले छः हुआ करते थे, अभी आठ हो गए हैं, क्योंकि एक साल बढ़ने की वजह से दो सेमेस्टर और बढ़ गए हैं, ठीक है। तो इसका भी एडवांटेज है, यानी पीजी आपकी एक साल की हो जाएगी, तो कहीं ना कहीं एडवांटेज तो है ही इसका, ठीक है। तो बिजनेस इन्वायरमेंट है, ये भी ऑलरेडी हम करवा देंगे। ऑर्गेनाइजेशन थ्योरी एंड बिहेवियर, ये भी जल्द देखने को मिलेगा। एंड स्टैटिस्टिक मैनेजमेंट हो गया, Economics हो गया, या आपका बिजनेस रिसर्च हो गया, ये जल्दी देखने को आप लोगों को मिल जाएंगे डेफिनेटली। और कुछ एक्स्ट्रा में सब्जेक्ट है जैसे कंज्यूमर बिहेवियर, मतलब जितने भी हम कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी बनाने की, मैंने पूरी कोशिश करी है। और ये ना आपको पूरा स्क्रीनशॉट मतलब आप इस चीज़ का ले सकते हो, मैंने स्क्रॉल कर रही हूँ, ये ये सब्जेक्ट है मतलब आपके, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है कोड वाइज इसको जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है, ई वी एस वगैरह, ठीक है, इस तरीके से था। सो मैंने ना मोस्टली सारी चीज़ें क्लियर करने की कोशिश करी थी आपको, और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप, आप कमेंट कर सकते हैं, आपका खुद का चैनल है। एंड नोट्स वगैरह चाहिए तो आप उसके लिए डीएम कर सकते हैं। और थैंक यू सो मच।